BiharvidhansabhaChunav 2020 के यात्रा के दौरान हम बिहार यात्रा करते हुए पहुंच चुके हैं चकाई विधानसभा में, कोर्ट परिसर में पहुंचे हैं। यहाँ पे एक चाय दुकान वाले से बात करते हैं। क्या नाम हुआ भैया आपका?
मुरारी रावत।
मुरारी रावत जी। जैसे कि चुनावी सरगर्मियाँ इस बार बहुत देखते हैं, उलट फेर देखने को मिल रहा है। हम्म, बहुत सारे ऐसे लोग बोल रहे हैं, जैसे कि अभी मैंने किसी लोगों से पूछा तो भीड़ तेजस्वी के जो रैली में है वो क्या कहता है, इस बार बिहार की जनता किस ओर जा रही है? आप यहाँ ते-, कोर्ट परिसर में मेरे अनुसार 100 से 150 लोगों से रोज़ मिलते होंगे, तो क्या है ये मुद्दा?
ये तेजस्वी जी का भीड़ है वो उतना कोई खास नहीं है। सरकार तो नीतीश कुमार का बने।
जी मेरा नाम संजीत कुमार रावत।
संजीत कुमार रावत, इस बार आप वोट दिए?
जी।
वोट दिए, पहली बार वोट दिए हैं विधानसभा का?
हाँ पहली बार पहली बार।
पहली बार वोट दिए हैं और युवा हैं और युवाओं का एक जो जत्था देखने को मिल रहा है तेजस्वी की ओर जा रहे हैं, लेकिन इनका क्या कहना है, आपका क्या कहना है?
जी मेरा कहना है कि वो बने उनका सरकार बने हम लोग सब वोट उन्हीं के कारण दिए हैं उनको।
ये तेजस्वी जी का भीड़ है वो उतना कोई खास नहीं है। सरकार तो नीतीश कुमार का बनेगा और मोदी के नाम पर वोट पड़ा है। लोग तो मान लीजिए देखिए पहले तो उन्हीं को मिला था पंद्रह साल ड्यूटी, कहाँ वो कुछ कर पाए।
युवा हैं, पहली बार वोट देने का मौका मिला है, इन्होंने अपनी सरकार को दिया है, ठीक है, जो जिसको ये सपोर्ट करते हैं उनको वोट दिए हैं और उनका कामना भी करते हैं कि सरकार बने। और एक बात, यहाँ पर आए थे तेजस्वी यादव जी, वायरलेस मैदान में आप गए थे?
जी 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 हाँ गए।
गए थे, वहाँ पे एक बात बोली थी कि अगर मेरी सरकार बनती है तो पहला कलम जो चलेगा वो 10 लाख नौकरी के लिए चलेगा, जो बिहार के युवाओं के लिए बहुत काफ़ी और बहुत बड़ा चुनावी मुद्दा है।
हाँ।
तो वो 10 लाख क्या लगता है वो कित-, कितना हद तक वो पूरा हो पाएगा?
जी हमें लग लगता है कि वो अगर बनेंगे उनका सरकार तो पूरा हो सकता है हम लोग को उम्मीद है।
बातें करते हैं। क्या नाम है आपका?
संदीप कुमार बर्नवाल।
संदीप कुमार बर्नवाल जी, इस बार वोट दिए थे?
जी।
वोट दिए थे। आप किस मुद्दे को लेकर के लिए वोट देने गए थे? आपके मन में क्या ऐसी चीज़ें थी जो आप सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं? तो पहुंचाने का माध्यम हम हैं, हमारे चैनल के माध्यम से आप यहाँ पे बोलिए, पूरे बिहार, पूरा भारत, पूरी सरकार सुनेगी। आप बातें को रखिए।
वो मेरे तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बने और हम लोग पर भी एक नज़र देखे कम से कम नया कुछ हो तो कम से कम गरीब आदमी के लिए कुछ हो आगे पोजिशन रोज़गार वोज़गार दिए। दस नौकरी तो हम लोग तो ले नहीं पाएँगे रोज़गार भी कम से चले तो अच्छी बात है उनके ना, नाम निशान चले और हम इतने का बयान करें।
उनका नाम निशान चले, उनकी सरकार बने। और एक बात जो है सो अगर नौकरियां लोग करेंगे, अगर 10 लाख नौकरी करेंगे, अगर सब लोग संपन्न रहेगा तो जाहिर सी बात है कि लोग शॉपिंग करेंगे, खरीदारी करेंगे, है ना।
वो बात तो सही है हाँ।
गुमटी है चाहे दुकान है चाहे कोई भी दुकान तभी चलेगा जब लोगों के पैकेट में पैसा होगा, मनी रहेगा।
हाँ। हाँ। मनी रहेगा पैसा रहेगा।
ठीक है, क्या नाम हुआ?
हम संजय उपाध्याय।
संजय उपाध्याय जी, परिणाम के बाद क्या बिहार में तब्दीली आने वाली है?
बिहार में तब्दीली आवेगी, हो सकता है तेजस्वी जी का सरकार बने।
तेजस्वी जी का सरकार बने। और एक बात जो है सो तेजस्वी जी का जहाँ पर भी रैली हो रहा है, भीड़ एक गजब सा, हाँ, अप, मतलब गजब सा उमड़ रहा है।
अप्रत्याशित।
वो भीड़ का क्या है, वो भीड़ कितना प्रतिशत वोट में तब्दील होगा?
Seventy five percent.
75% अगर भीड़ तब्दील होता है। कई लोग ऐसा भी बयानबाजी किए हैं कि तेजस्वी का अंदाज या फिर हेलीकॉप्टर देखने में भीड़ आता है, वो क्या सच्चाई है?
जी नहीं जी नहीं, तेजस्वी जी से लोगों का लगाव बढ़ रहा है और नीतीश जी से लगाव लोगों का घट रहा है।
जी। तो वर्तमान सरकार है उनसे लगाव घट रहा है और भावी सरकार की ओर लगाव बढ़ रहा है। और एक बात और जो आ रही है, युवाओं का ज़्यादा उस पर रुख है, क्या वो 10 लाख नौकरी को लेकर के ज़्यादा युवा जुड़ रहे हैं या फिर तेजस्वी युवा हैं इसलिए युवा जुड़ रहे हैं?
युवा माने पढ़ लिख के सभी बेकार हो रहे हैं। एक नई आस आई है बिहार में। तेज।
तो आप क्या करते हैं सर?
मैं पढ़ाई कर रहा हूँ सर अभी।
ये पढ़ाई करते हैं और पढ़ाई कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है किसी न किसी प्रकार की तैयारी कर रहे होंगे।
जी कंपटीशन का है।
हाँ,
कंपटीशन जनरल कंपटीशन
जनरल कंपटीशन की तैयारी करें किसी
जी अभी बिहार दरोगा है फिर रेलवे है।
बिहार दरोगा है, बिहार जैसे कि हमारे मामा जी बोल रहे थे कि बिहार एसएससी का बहुत ही बुरा हाल है, 2014 से वो चल रहा है। आप भी दिए थे क्या? बिहार एसएससी दिए हैं, 2014 में फॉर्म भराया था, कई एग्ज़ाम हुआ,
तीन एग्ज़ाम तो मैं दिया हूँ सर तीन एग्ज़ाम के बाद जो है अभी तक उसका कोई रिजल्ट नहीं आया है। अभी फाइनल एग्ज़ाम भी नहीं हुआ है मेंस का।
तीन एग्ज़ाम हुआ है, कई बार एग्ज़ाम हुआ, कई बार रद्द हुआ। शायद उनतीस तारीख को बिहार दरोगा और बिहार एसएससी दोनों का एक साथ डेथ ऐसा हुआ था, कैंसिल हो गया।
कैंसिल हो गया है।
क्या कुछ हुआ जरा बताएं।
मतलब जो डेट दिया गया था हमें लगता है नहीं चुनावी कुछ मुद्दा था इसी कारण जो है हम लोग खूब उत्साहित हुए थे कि चुनाव हो के पहले हो जाएगा एग्ज़ाम लेकिन वैसा नहीं हो सका सर।
तेजस्वी प्रसाद यादव के जो वादा हैं उस पर कितना उम्मीद है?
देखिए जैसा कि लगता है बिहार में तो ये बात सही है युवा लोग के लिए नीतीश कुमार जी कुछ नहीं किए हैं। और हमें लगता है कि अगर दस लाख नौकरी की बात अगर तेजस्वी सरकार में आएंगे तो करेंगे अगर दो ही लाख अगर स्टार्ट कर दें नौकरी के लिए तो बहुत एक हरियाली आ जाएगी पूरे जन युवा में।
चलिए 10 लाख जहाँ पे वादा है वहाँ 10 लाख नहीं, लेकिन कहीं से शुरुआत हो, 2 लाख भी दे, 1.5 लाख भी दे, 3 लाख भी दे, लेकिन शुरुआत करें। शुरुआत कहीं से होनी चाहिए। आपने इस बार वोट दिया?
दिए हैं।
ऐसे अगर जब दस हज़ार दस लाख का जब घोषित किया है देवे करेगा वो।
इस उम्मीद और इस विश्वास से वोट दिए हैं कि अगर वादा किया है तो ज़ाहिर सी बात है दस लाख नौकरियां देंगे। तो क्या जो दस लाख नौकरी है उस पर कितने खरे उतर पाएंगे सरकार?
अब तो ये तो हम लोगों की बात तो नहीं है, अब सरकार अब जाने सरकार क्या करेगी ना करेगी, सरकार बनने के बाद अब सरकार ही बता सकती है।
इस बार आप पहली बार वोट दिए होंगे?
हाँ।
पहली बार। तो यहाँ पे कुछ ऐसे लोग हैं जो पहली बार वोट दिए हैं और उम्मीद है देखते हैं कितना खरे उतर पाते हैं। क्या नाम हुआ अभी आपका? आइए कुछ और बात।
मेरा नाम सिकंदर यादव हुआ।
सिकंदर यादव जी, जैसे कि इस बार देख रहे हैं कि पूरा बिहार में एक बदलाव की लहर है, तो उस बदलाव की लहर किस ओर जा रही है?
जी। इस बार तो रोज़गार के ऊपर चल रहा है।
एक बार में दस लाख युवाओं को नौकरी देंगे, तो वो दस लाख जो वादा है उस वादे पे कितना खरा उतर पाएंगे?
ज़रूर निश्चित उतरेंगे। हाँ हमको तो उम्मीद है जो कि जैसे कहे हैं वो हम लोगों को देंगे और माने
पूरा आशा विश्वास है।
आशा विश्वास है।
चलिए, पूरा आशा विश्वास के साथ इस बार पहली बार वोट डाले हैं।
नहीं हम तो कई बार दिए हैं।
इस कई बार वोट दिए हैं, उनका वोट देने का तजुर्बा है। ऐसा भी नहीं है कि पहली बार वोट डाले हैं तो डाल दिए, सब कुछ सोचा समझा और परखा हुआ इंसान है और इस बार अपनी मत को वो सोच समझ कर सही जगह पर डाले हैं और मुद्दा है रोज़गार का और रोज़गार का मुद्दा लेकर के आए हैं तेजस्वी प्रसाद यादव जी। तो।